तो आज हम देखेंगे the great stone face part two की कहानी। यह कहानी Nathaniel Hawthorne के द्वारा लिखी गई है। अगर आपने the great stone face part one की कहानी नहीं देखी है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया है, तो आप वहाँ से जाकर भी देख सकते हैं। कहानी में अब तक कई साल बीत चुके थे, जिसके साथ ही जो अर्नेस्ट थे वह भी बूढ़े हो चुके थे और उनके सर पर सफ़ेद बाल व चेहरे पर झुर्रियाँ आ चुकी थी, लेकिन उनके विचार जो थे वो समय के साथ गहरे होते गए। अर्नेस्ट अपने गहरे विचारों की वजह से ही दूर दूर तक फेमस हो चुके थे, जिसके बाद कॉलेज के प्रोफेसर और एक्टिविस्ट उनसे मिलने आया करते थे, जो कि घंटों तक उनसे डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स पे अपने जो विचार थे वो शेयर करा करते थे। साथ ही जब वे आपस में बात करते थे तो उनके चेहरे पर एक अलग सी ही चमक दिखाई पड़ती थी। जब अर्नेस्ट बूढ़े हो रहे थे तभी उन्हें एक पोइट के बारे में पता चला था, जो कि इस वैली का निवासी हुआ करता था, जो बाद में सिटी में जाकर गाने गाया करता था। लेकिन अर्नेस्ट उस पोइट के पोम और गाने जिसमें द ग्रेट स्टोन फेस का जिक्र हुआ करता था, उसे घंटों अपने कॉटेज के डोर पर बैठकर पढ़ा करते थे। जिसके बाद Ernest the great stone face को देखकर बोलते थे कि ये जो पोएट है आपको पसंद आने योग्य नहीं है, जिस पर द ग्रेट स्टोन फेस को देखकर लगता था कि वह ये बात सुनकर मुस्कुरा रहे हैं। काफ़ी दूर होने के बाद भी जो पोएट थे वो अर्नेस्ट के नर्म स्वभाव के बारे में जानते थे, जिसके लिए वह उनसे मिलने की इच्छा रखते थे। इसी के बाद एक गर्मी के दिन पोएट जो थे वो अर्नेस्ट के घर जाते हैं, जहाँ पर Ernest the great stone face की तरफ देखकर एक पुरानी बुक पढ़ रहे होते हैं, जिस पर पोएट अर्नेस्ट से पूछ लेते हैं कि क्या मैं आपके यहाँ पे रुक सकता हूँ एक रात के लिए, जिस पर अर्नेस्ट मुस्कुराकर जवाब देते हैं बेशक। जहाँ पर पोएट बताते हैं कि उन्होंने द ग्रेट स्टोन फेस को कभी इतना अच्छा स्वागत करते हुए नहीं देखा, मतलब पोएट अर्नेस्ट को उस माउंटेन से कंपेयर कर रहे थे। इसके बाद पोएट व अर्नेस्ट काफ़ी समय तक बात करते हैं और जब पोएट अर्नेस्ट से बातें कर रहे होते हैं तभी वे सोच रहे होते हैं कि ये जो ग्रेट स्टोन फेस है वह झुककर उन दोनों की बातें सुन रहा है और पोएट से पूछ रहा है कि आप कौन हैं हमारे मेहमान, जिस पर पोएट बताते हैं कि अर्नेस्ट जो बुक पढ़ रहे थे मैं उसका राइटर हूँ और उसमें जितनी भी पोम्स हैं वो मैंने ही लिखी हैं। जिसके बाद अर्नेस्ट बार बार पोएट के फेस को द ग्रेट स्टोन फेस से मैच करने की कोशिश करते हैं और पोएट पूछते हैं कि आप क्या कर रहे हैं अर्नेस्ट, जिस पर अर्नेस्ट बताते हैं कि मैं अपनी पूरी ज़िंदगी उस भविष्यवाणी को बस पूरे होते हुए देखना चाहता हूँ और जब से मैंने तुम्हारी पोम्स पढ़ी हैं तो मुझमें एक आशा जग गई है कि काश तुम वो भविष्यवाणी पूरी कर सकते हो। जिस पर पोएट बताते हैं कि मैं इतना योग्य नहीं हूँ।
अर्नेस्ट आगे बताते हैं कि क्यों तुम ऐसा क्यों सोच रहे हो और वहीं पर तुम्हारे ख्याल क्या वर्थ ही नहीं है। आगे पोइट बताते हैं कि जो तुमने गाने सुने हैं मेरे, वो मेरे ख्यालों से मैच नहीं करते। अर्नेस्ट, और मैंने कई सारे सपने भी देखे थे जो कि पूरे नहीं हो पाए क्योंकि मुझे अपने सोच पर विश्वास नहीं था। यह बताते हुए जो पोएट थे उनकी आंखों से आंसू आ रहे थे। अब शाम के समय अर्नेस्ट को एक आदत बन चुकी थी कि वह अपने नेबर जहाँ से वह द ग्रेट स्टोन फेस को भी देख पा रहे थे। फिर जब अर्नेस्ट अपनी ऑडियंस से बातें करते हैं तो ऐसा लगता है कि वो एक काइंडनेस फैला रहे हैं, क्योंकि उनको वही अच्छा लगता था बोलने में जो उनका दिल कहता था। ऐसा लगता था कि उनके शब्दों में एक पावर है जो सबको कन्विंस कर लेती है। पोइट जब ये सुनते हैं तो सोचते हैं कि अर्नेस्ट की लाइफ वे करेक्टर खुद एक पोम है जो कि उन्होंने अभी तक नहीं लिखी है। थोड़ी ही दूरी पर द ग्रेट स्टोन फेस एक वाइट धुंध में सूरज की रोशनी से चमक रहा था, जैसे कि अर्नेस्ट की सफ़ेद मतलब हो चुकी आईब्रो। तभी अर्नेस्ट एक एक्सप्रेशन देते हैं जिसको देखकर पोइट चिल्लाते हैं, रुको रुको। अर्नेस्ट खुद ही द ग्रेट स्टोन फेस की तरह लग रहे थे, जिस पर सारे लोग देखते हैं और इसको सच पाते हैं और साथ ही भविष्यवाणी भी सच हो चुकी थी। लेकिन अर्नेस्ट जो थे वो अपनी बात ख़त्म करते हैं और पोइट का हाथ पकड़कर घर की तरफ चल देते हैं और आशा करते हैं कि एक वाइज़र और बेटर आदमी आएगा जो कि द ग्रेट स्टोन फेस की झलक दिखलाएगा।